So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड के बारे में। और अगर देखा जाए तो स्टॉक में बैक टू बैक गिरावट हमें देखने को मिल रही है और continuously stock day by day गिरते ही जा रहा है। तो BHEL में ऐसी गिरावट हमें काफ़ी दिनों से देखने को मिल रही है और कुछ यहाँ पर लेवल्स भी हमने देखे हैं इसमें, और उन लेवल्स के हिसाब से अगर देखा जाए तो स्टॉक में हमें लग रहा था कि एक बड़ा मोमेंटम आ सकता है, बट वो लेवल्स काफ़ी रिस्की था। अगर मैं उस लेवल के बारे में बताऊं तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर अगर मान लीजिए एक ट्रेड लाइन है, ट्रेड लाइन में ऊपर गया स्टॉक नीचे आया, ऊपर गया नीचे आया, तो ये जो लेवल है एक इसे हम कहते हैं एक rising wedge pattern. Rising wedge pattern में कहीं ना कहीं इस लेवल पे कहीं ना कहीं हमें ब्रेकआउट मिलता है नीचे की ओर और, और कंटिन्यू स्टॉक आ जाता है नीचे की ओर। और अगर सपोर्ट नहीं रहा तो स्टॉक कंटिन्यू उसमें गिरावट रहती है। तो कुछ इसी तरीके का पैटर्न हमें काफ़ी दिनों से, काफ़ी महीनों से BHEL में देखने को मिल रहा है और उसी की बदौलत हम कह रहे थे कि अगर गाइस अगर यह सपोर्ट लेता है इस लेवल पे तो ऊपर की ओर जा सकता है, बट नीचे की ओर ब्रेकआउट देता है तो कंटिन्यू ये नीचे की ओर भी आ जाएगा। तो अब BHEL में क्या कुछ हो सकता है हम देखेंगे, तो वीडियो को एंड तक देखो। अगर BHEL को आपने अगर ख़रीद कर रखा होगा तो काफ़ी हेल्पफुल ये वीडियो आपके लिए होने वाला है। तो गाइस काफ़ी कुछ बातें करेंगे, तो वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के latest news के लिए। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। तो बात कर रहे हैं हम BHEL के बारे में, जिसका नाम है भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड। और देखा जाए स्टॉक में यहाँ पर जो करंट प्राइस इसका चल रहा है सत्तावन रुपये पंद्रह पैसे का है और पिचानवे पैसे तक स्टॉक नीचे की ओर गिर गया है और 1.64% तक की गिरावट हमें इसमें देखने को मिल रही है। तो कंटिन्यूसली जो गिरावट स्टॉक में आ रही है उसका रीज़न भी मैं आगे आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर हम आ जाते हैं चार्ट पे। तो बात करेंगे पहले फोर आवर टाइम फ्रेम पर। तो फोर आवर टाइम फ्रेम पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर कुछ लेवल्स मैंने आपको बताए थे। तो इन लेवल्स के हिसाब से मैंने बोला था यहाँ पर इस लेवल को जब ब्रेक किया था तो काफ़ी बड़ा मोमेंटम इसमें आया था। तो इसी लेवल को हमने एक सपोर्ट लेवल मान लिया। सपोर्ट लेवल मानने के बाद स्टॉक ऊपर गया, रिट्रेस किया और सीधा अस्सी रुपये तक स्टॉक चले गया था। फिर यहाँ पर कुछ एक पैटर्न हमें बनता हुआ नज़र आ रहा है गाइस। तो उसी पैटर्न के बारे में मैं आपको यहाँ पर बताने की कोशिश करूँगा कि एक डबल टॉप पैटर्न है। डबल टॉप पैटर्न बनने के बाद यहाँ पर एक ब्रेकआउट आया, रिट्रेस किया, स्टॉक सीधा ऊपर जाके फिर से नीचे आने की कोशिश कर रहा है।
वो पैटर्न यहाँ पर कितना गिरावट आ सकती हो मैं यहाँ पर समझाने की कोशिश करूँगा। जैसे कि मैंने बोला एक राइजिंग वेज जैसा पैटर्न बन रहा है, यहाँ पर स्टॉक ले रहा था सपोर्ट, यहाँ पर था रेजिस्टेंस लेवल, तो सपोर्ट लेवल और रेजिस्टेंस लेवल भी हमें देखने को मिल रहा है। और स्टॉक नीचे की ओर आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, और यहाँ पर कहीं ना कहीं ये ब्रेकआउट देने की कोशिश कर रहा है गाइस। और यहाँ पर अगर हमें ब्रेकआउट मिल जाता है तो इस लेवल पे अगर हमें ब्रेकआउट मिल जाता है, किस लेवल की मैं बात कर रहा हूँ, इस लेवल पे अगर ब्रेकआउट मिल जाता है तो कंटिन्यू यहाँ पर रिटेस्ट करके सीधा स्टॉक नीचे की ओर ही आने वाला है। तो कंटिन्यू यहाँ पर स्टॉक में गिरावट आ सकती है। और सपोर्ट लेवल्स की अगर बात की जाए तो एक सपोर्ट लेवल हम यहाँ पर रख सकते हैं, सेकंड सपोर्ट लेवल हम यहाँ पर रख सकते हैं और थर्ड सपोर्ट लेवल हम यहाँ पर रख सकते हैं। या तो ये स्टॉक रुकने वाला यहाँ पर अगर आएगा नीचे तो पैंतालीस रुपये के समथिंग रुक सकता है, या फिर अट्ठाईस रुपये, या फिर सीधा बीस रुपये तक के नीचे आ सकता है। बट अभी अगर आप ख़रीदारी की सोच रहे हो या फिर आपने ख़रीद के रखा हो तो बिल्कुल यहाँ पर अगर ब्रेकआउट देता है तो इस लेवल पे आप इसे सेल कर सकते हो। अगर ये नहीं देता है, रिवर्स कर देता है तो होल्ड रख सकते हो। बट गाइज यहाँ पर काफ़ी रिस्की यहाँ पर ट्रेड बन सकता है। अगर स्विंग ट्रेडर्स हो तो आपके लिए भी ये काफ़ी रिस्की हो सकता है, तो बिल्कुल आपको अवेयर रहना है BHEL में। तो यहाँ पर गाइस यहाँ पर फाइव डेज़ के टाइम फ्रेम पर अगर देखा जाए तो स्टॉक में ज़ीरो पॉइंट पचानवे पैसे, तो पचानवे पैसे तक स्टॉक गिर गया है यहाँ पर one point sixty four percent के हिसाब से। और वही गाइस अगर देखा जाए वन मंथ के टाइम फ्रेम पर तो एक रुपये पचहत्तर पैसे तक स्टॉक में गिरावट है minus two point ninety seven percent के हिसाब से। और छः महीने के टाइम फ्रेम पर अगर देखा जाए तो सेवन सात रुपये अस्सी पैसे तक की इसमें गिरावट है माइनस बारह पॉइंट जीरो एक परसेंट के हिसाब से। और ईयर ऑन हाफ के पैटर्न पे अगर देखा जाए तो यहाँ पर अठारह रुपये पैंतालीस पैसे तक स्टॉक में बढ़त है forty seven point sixty seven percent के हिसाब से इसमें यहाँ पर हमें बढ़त हमें देखने को मिल रही है। बट कहीं ना कहीं यहाँ पर नीचे की ओर ये स्टॉक जल्द ही जाने वाला है। और देखा जाएगा इस आज क्या कुछ स्टॉक में हुआ है तो देख लेते हैं। तो ओपन हुआ था अट्ठावन रुपये दस पैसे के प्राइस पे, हाई लगाया था अट्ठावन रुपये बीस पैसे का और लो लगाया था छप्पन रुपये अस्सी पैसे का। और मार्केट कैप अगर देखा जाए उन्नीस पॉइंट अट्ठासी हज़ार करोड़ का मार्केट कैप भी हमें देखने को मिल जाएगा। और मार्केट कैप के हिसाब से क्लियरली पता चल जाता है कि एक मिड कैप स्टॉक है। और बढ़ते हैं आगे और देखते हैं फिफ्टी टू वीक्स का हाई और लो। तो फिफ्टी टू वीक्स के हाई की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर अस्सी रुपये पैंतीस पैसे का हाई हमें देखने को मिल जाएगा। और लो की अगर बात की जाए तो चौंतीस रुपये पचानवे पैसे का लो भी हमें देखने को यहाँ पर मिल रहा है। सो अब बढ़ते हैं आगे और देखेंगे रेजिस्टेंस लेवल और सपोर्ट लेवल क्या कुछ कहते हैं। तो रेजिस्टेंस लेवल की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर अट्ठावन रुपये तिरसठ पैसे का फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल है, सेकंड रेजिस्टेंस लेवल उनसाठ रुपये सत्रह पैसे का है, सेकंड रेजिस्ट थर्ड रेजिस्टेंस लेवल उनसाठ रुपये तिहत्तर पैसे का है। और सपोर्ट लेवल की अगर मैं बात कर लूँ तो सत्तावन रुपये तिरपन पैसे का फर्स्ट सपोर्ट लेवल है, सेकंड सपोर्ट लेवल छप्पन रुपये सत्तानवे पैसे का है और थर्ड सपोर्ट लेवल छप्पन रुपये तिरतालीस पैसे का दिख जाएगा। और वही अगर बात करें हम यहाँ पर प्राइस परफॉर्मेंस की तो यहाँ पर काफ़ी अपसाइड डाउन हमें देखने को मिल रहा है। यहाँ पर डाउन है, फिर ऊपर जाता है, फिर नीचे आता है, तो इसी से पता चल जाता है कि प्राइस में कितने अपसाइड डाउन हमें देखने को मिल रहे हैं। और वन वीक का अगर देखा जाए तो यहाँ पर minus three point zero six percent है माइनस में है, वन मंथ का minus three point fourteen percent minus में है, थ्री मंथ्स का देखा जाए तो minus eleven point seventy six percent minus में, ईयर एंड हाफ का fifty eight point ninety one percent plus में है, वन ईयर का sixty one point sixteen percent यहाँ पर प्लस में है और थ्री ईयर्स का minus twenty point eighty four to eighty two percent plus minus में दिख जाएगा। यहाँ पर अब बात कर लेते हैं कि क्या कुछ ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरी है। ट्रेड वैल्यू की अगर बात की जाए तो टू करोड़ के समथिंग का ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिल जाएगा। यस्टरडे की अगर बात करें टू करोड़ का ट्रेड वैल्यू है, थर्टी वन लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी और वन वीक का एवरेज टू करोड़ का ट्रेड वैल्यू और फिफ्टी लाख के समथिंग का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी और वन मंथ का एवरेज अगर देखा जाए थ्री करोड़ का ट्रेड वैल्यू है और सिक्सटी लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी हमें देखने को मिल जाएगा। और देख लेंगे अब हम कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े। तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों में अगर देखा जाए तो 69% जो लोग हैं वो बाय के लिए कह रहे हैं और जो 15% जो लोग हैं वो कह रहे हैं यहाँ पर सेल के लिए और 16% जो लोग हैं वो कह रहे हैं होल्ड के लिए। तो होल्ड के लिए भी कहा जा रहा है, सेल के लिए भी कहा जा रहा है और बाय के लिए भी यहाँ पर कहा जा रहा है। तो बिल्कुल यहाँ पर हम बात करेंगे अब रेवेन्यूज़ की। तो रेवेन्यूज़ अगर देखा जाए 2017 से 2019 तक के तो काफ़ी हाइप पर थे, बट अगर देखा जाए 2020-2021 का रेवेन्यू यहाँ पर कम है। नेट प्रॉफिट की बात की जाए 2017 से 2019 तक प्रॉफिट में थे, बट 2020 और 2021 तक ये माइनस में चले गए हैं। अब बात कर लेंगे हम क्या कुछ शेयर होल्डिंग पैटर्न है। तो 63.17% की जो होल्डिंग है वो प्रमोटर्स की है और एफ I S की जो होल्डिंग है वो यहाँ पर 4.31% और डी I S की होल्डिंग 13.74% और पब्लिक होल्डिंग 18.79% की है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न भी हम डिस्कस कर चुके हैं। तो काफ़ी कुछ बातें हमने कर ली है गाइस बी एच एल को लेकर। सो वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.